वाड़ी थाना क्षेत्र के एमआईडीसी टर्निंग स्थित शिव मंदिर के समीप हुए राहुल होटल परिसर में वृद्ध की निर्मम हत्या का मामला सामने आने से क्षेत्र में सनसनी फैली है। मिली जानकारी के अनुसार सोमवार 21 सितंबर को सुबह साढ़े आठ बजे के बीच मृतक रविंद्र राव बापूराव बारबड़े उम्र पिछहत्तर धमकीर्ति नगर एमआईडीसी टर्निंग स्थित शिव मंदिर क्षेत्र में बैठने गया था। वह रोज की तरह मंदिर में बैठकर रोज की तरह पैसे जमा करता रहा। शाम को वह रोज घर जाता था और फिर दूसरे दिन वहीं बैठ जाता था। मृत रविंद्र राव बापूराव बारबड़े अपनी बेटी के साथ वाड़ी में रह रहा था। बुधवार सुबह घर से निकलने के बाद एक श्रद्धालु ने मृतक रविंद्र राव बापूराव बारबड़े और आरोपी देवराव रमेश राव बरसकर को मंदिर के पास पाया। दोनों को भक्त ने 20-20 रुपए दिए थे। आरोपी जिला वर्धा तलेगांव से वाड़ी में शारीरिक श्रम करने आया था। आरोपियों के पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी। भक्त के पैसे देने के बाद मृतक रविंद्र राव बापूराव बारबड़े ने दोनों के पैसे से स्थानीय जन से शराब की दुकान पर जाकर वहां से पीने के लिए शराब लाई। मृतक ने खाने के लिए दाल चावल भी खरीद लाया था। उसके बाद जब मृतक और आरोपी शराब पीने बैठे तो शराब का बंटवारा बराबर किया, लेकिन खाने में मृतक ने ज्यादा खाना खा लिया। मृतक ने अपने पास ज्यादा खाना क्यों लिया, इस वजह से खाने को लेकर दोनों में कहासुनी हो गई। इससे बात पर आरोपी भड़क गया। खाना कम होने को लेकर आरोपित बहस करने लगा। मृतक रविंद्र राव वृद्ध होने के कारण चलने के लिए लाठी का प्रयोग करता था। आरोपी देवराव रमेश राव बारस्कर ने उसी डंडे से वृद्ध के सिर पर वार किया और वृद्ध की मौके पर ही मौत हो गई। पूरा इलाका खून से लथपथ था। घटना की गंभीरता को देखते हुए पुलिस ने उस दिशा में जांच शुरू की और कुछ अज्ञात लोगों की तलाश की। आखिरकार सीसीटीवी की मदद से जब आरोपी को देखा गया तो वाड़ी के एपीआई ज्ञानेश्वर धवले, एचसी महेश कुरसंगे, प्रमोद सहारे और उसकी टीम बर्डी के मोर भवन बस स्टॉप पर पहुंच गई। वहां से आरोपी को उठाकर वाड़ी थाना लाया गया और उसने घटना को कबूल कर लिया। आरोपी देवराव रमेश राव बरसकर के खिलाफ 302 के तहत वाड़ी पुलिस ने मामला दर्ज किया है। आगे की जांच पुलिस निरीक्षक विनोद गोडबोले द्वारा वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायनेवार के मार्गदर्शन में की जा रही है। उक्त अपराध में आरोपित को जब न्यायालय में पेश किया गया तो 27 तारीख तक पीसीआर का बताया गया। वाड़ी से INBCN news के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।